Welcome again, good morning with Sabi. आपको एक बार फिर अपने morning show good morning with Sabi में welcome करती है और आप देख रहे हैं हमारा morning show Venus HD TV channel की लाइव ट्रांसमिशन जो पूरे Pakistan में देखा जाता है। और thank you so much all of you, आपकी मोहब्बतों का, प्यार का बहुत शुक्रिया जो आप मेरा शो देखते हैं और बहुत पसंद करते हैं। मुझे फेसबुक पे और आपके डिफरेंट कमेंट्स और <laughs> सब मैसेजेस मिलते रहते हैं, तो देखने वालों का, चाहने वालों का बहुत शुक्रिया। तो लाइव कॉल हमें कर सकते हैं, PTCL number mention हो रहा है। तो मैं एक बार फिर welcome करती हूँ, हमारे साथ साइकोलॉजिस्ट, पोइट, राइटर, एक्टर यहाँ पर मौजूद है उज़्मा अली। अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर मेरी जान।
वालेकुम अस्सलाम।
<laughs> अच्छा जी, उज़्मा की ज़िंदगी बड़ी एक सेक्रीफाइस से गुजरी है और एक मोटिवेशनल मैसेज है हमारे लिए, एक ऐसी स्टोरी जो हमें एक स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए मेरे ख्याल में एक बेस्ट स्टोरी है। तो क्या कहती हैं, ज़िंदगी में जब बार बार आपको टॉर्चर किया गया कि भाई आपके तो भाई बेबी नहीं हो रहा, आपके मोटे मोटे आंसू निकले, तो अल्लाह पाक ने आपने ऐसा क्या किया कि अल्लाह पाक ने आपको फिर कहते कोई ना कोई दुआ पढ़ी या कहीं किसी डॉक्टर के पास गई, ऐसा क्या किया था आप?
देखिए, जब हम स्टोरीज़ पढ़ते हैं ना, प्रॉफिट की स्टोरीज़ पढ़नी चाहिए सबको। मैंने अपनी बेटी को बहुत दफ़ा फिल्म्स हैं उसमें भी दिखाया है और प्रॉफिट की पूरी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तो हमें उससे बड़ी चीज़ें हमें मिलती हैं।
माशा माशा अल्लाह
बल्कि अब हम मुहर्रम में हैं तो हमें देखिए ना, करबला के उसमें भी बहुत कुछ मिलता है। हमें मिलता है कि एक लीडर क्या होता है, हमें ये मिलता है कि उन्होंने अपनी उम्मत को ब्लड शेड से कैसे बचाया, हमें ये मिलता है कि फैमिली क्या होती है, फैमिली की सपोर्ट। आजकल से भी एक चीज़ है, कोई भी बीमारी हो, फिज़िकल हो, मेंटल हो, पहले तो फिज़िकल बीमारियां ऐसी होती थी कि लोग समझते थे वो जिन आ गया, असरात हो गया, अल्लाह का अज़ाब आ गया, ये सारी चीज़ें थी ना।
जी।
300 साल हुए कि हम एलोपैथिक की तरफ आ गए।
बिल्कुल
आज से 100 साल पहले तो फ्लू का इलाज नहीं था, लाखों लोग, करोड़ों लोग मर गए थे फ्लू की वजह से। अभी हम कोविड से निकले 2020 में, कुछ इतना टाइम नहीं गुजरा, तो मेडिसिन्स बन रही हैं, फिजिकल आपकी जो Health है, लेकिन आपकी मेंटल Health पे यहाँ इतना काम नहीं हो रहा जितना कि अमेरिका वगैरह में पिछले 125 साल से वहाँ बहुत काम हो रहा है।
सही सही सही।
मेंटल Health के बारे में अभी भी यहाँ लोग यही कुछ नहीं उनको अंदाज़ा। लेकिन आप सोचें ना कि एक स्टॉक एक्सचेंज क्रैश करती है तो हार्ट अटैक क्यों हो जाता है, ब्रेन हेमरेज क्यों हो जाता है?
ओह,
आपका कोई अपना आपको शादी में इनवाइट नहीं करता तो किसी को ब्रेन हेमरेज क्यों हो जाता है उस दुख से? यानी आपका मेंटल का आपकी फिजिकल से ताल्लुक है।
इतना सोच प्रेशर डालता अपनी, ओह सही
अब यहाँ हो गया कि यहाँ थोड़ी थोड़ी अवेयरनेस आ रही है कि मेंटल और फिजिकल दोनों Health रिलेटेड है। अब एक और चीज़ है, वो है सपोर्ट।
जी, सही।
सपोर्ट क्या, सोशल क्या है, आपके फैमिली, आपके फ्रेंड्स, ये सोशल सर्कल है आपका। तो अब हम उसको कहते हैं बायो साइको सोशल मॉडल, उससे इलाज करते हैं।
हम्म।
बायो यानी फिजिकल, बायोलॉजिकल, साइको यानी साइकोलॉजिकल और social. Bio psycho social model के थ्रू हम अब इलाज हो रहा है। तो ये जो सपोर्ट है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है।
सही।
अगर आपकी फैमिली नहीं कर रही है तो आपके कोई फ्रेंड्स होंगे जो आपको सपोर्ट कर रहे होंगे। इसीलिए देखिए ना कि हमारे islam में कहते हैं कि पड़ोसियों के बड़े हकूक हैं, एक विरासत में नहीं है बस, बाकी हर तरफ वो बाजी ले जाते हैं, क्योंकि आपके रिश्तेदार आपके पास बाद में पहुंचते हैं, पहले पड़ोसी पहुंचते।
आए, सही। पड़ोसी पहले। तो ऐसे ही तो नहीं कहते कि अल्लाह पाक मरने के बाद भी पड़ोसी अच्छा थे। आपने तो सुना होगा ना।
हाँ, तो देखिए हमारा तो मजहब में कहते हैं बाजमात कि क्यों बाजमात नमाज के क्यों सवाब है, यूनिटी।
यूनिटी दिखाने के लिए, इत्तेफाक में बरकत।
आप जाते हैं कहते हैं भाई वो गफूर भाई नहीं आए हैं, क्या हुआ 3 दिन से बीमार है, चलो इयादत के लिए चलते हैं।
हम्म।
फिर ये भी कहते हैं ना इयादत करें। तो देखिए बड़ा खूबसूरत सोशल मॉडल है, हम समझ नहीं पाते हैं, बस ये चीज़ें हैं।
बड़ी बात। हर जगह हमारी हेल्पिंग हैंड है, हम समझ नहीं पा रहे।
तो ये चीज़ें अगर हम समझ लें, ये सारी चीज़ें, तो मेरे ख्याल में लाइफ थोड़ी सी इजी हो जाएगी। और अभी हम मियाँ बीवी की बात कर रहे थे, बच्चों की, अशफाक अहमद साहब की एक बहुत खूबसूरत कहानी थी, एहतराम मोहब्बत।
ओए हाय।
वो ही असल में निचोड़ है। मियाँ बीवी में जब एहतराम ख़त्म हो जाता है ना, एक दूसरे को नीचा दिखाने का लिए, मतलब वही साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है कि मैं बड़े ख़ानदान का हूँ, तेरे ख़ानदान से आला मैं हूँ, या वो कहती है मैं बड़े ख़ानदान की हूँ, ये तो खैर शुरू से चल रहा है।
आए
तो एक तो वो चीज़ होनी चाहिए। दूसरी जो आपने मेरी स्टोरी की बात की, जब आप प्रॉफिट की स्टोरी देखते हैं तो हमें सेक्रीफाइस हमेशा मिलता है, क्योंकि हज़रत आदम के दोनों बेटों से कहा था ना कि सेक्रीफाइस जिसका मुझे कबूल होगा, जिसकी कुर्बानी मुझे अच्छी लगेगी, अल्लाह ने फरमाया था, उसकी शादी करेंगे उस लड़की से जिससे दोनों चाहते थे। तो वो एक की पसंद आ गई थी और एक की पसंद नहीं आई थी। पसंद इसलिए नहीं आई थी, एक ने तो अपना सबसे खूबसूरत शीप न्यू बॉर्न वो भेड़ दे दी थी, लेकिन दूसरा जो था वो कह रहा था यार ये तो ये कल तो ये ख़त्म हो जाएगा, ये ख़राब हो जाएगा, ये फल ये सब्ज़ी वो गलने वाली है, वो सारी ऐसी चीज़ें, इतना बड़ा थाल कर लिया। तो नीयत तो आपकी ठीक नहीं थी ना। आप अगर कहते कि नहीं ये अभी अभी ये ताज़ा ये फल ये मैं दूँ तो अल्लाह कबूल कर लेता, तो नीयत तो अल्लाह देख रहा था।
हाय हाय।
तो इसी तरह से हम देखते हैं कुर्बानियाँ, करबला तक भी हम देखते हैं कुर्बानी की दास्तान है। तो कहीं ना कहीं चीज़ों को ना सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है आपको, फिर अल्लाह कबूल करता है।
और अल्लाह फिर कबूल कर लेता।
अगर मैं उस वक्त इतनी बिजी थी, मैं वॉइस डबिंग भी कर रही थी उन दिनों, और बहुत अर्न भी कर रही थी, लेकिन जब मुझे एक ऐसी जगह अपॉर्चुनिटी मिली,
आयला किस पे वॉइस डबिंग की? वुडी वुडपेकर पे की, टॉम एंड जेरी पे की, किस पे की?
<laughs> मेरा सुल्तान एक बहुत हिट Drama है और मैंने वो माहे देवरा की जो पहली वॉइस थी वो मेरी थी,
अरे वाह, उसमें कौन थी वो जो लीड? वाह भाई वाह,
लेकिन वो उसी दौरान फिर मैं वो छोड़कर चली गई थी। और एक Drama नूर भी उन दिनों आ रहा था, उसमें भी एक कैरेक्टर था। तो मैं ये इतना कुछ के बावजूद मैंने जब मैंने देखा वहाँ पर <laughs> मैंने कहा ना वो एक,
बड़ी उज़्मा, आप तो बड़ी छुपी रुस्तम। उज़्मा से सिर्फ मेरी मोहब्बत है। अक्सर इवेंट्स में हमारी बड़ी अच्छी हमारी अलग से अलग होती है, हम बहुत अच्छे तरीके से मिलते हैं, लेकिन इतनी माशाल्लाह जो अंदर डीपली हम तो उस वक्त एक अफरा तफरी होती है यार इवेंट्स में जाना, हम लोग डिफरेंट Business कम्युनिटीज़ में भी मिलते रहते हैं, लेकिन इतना डिटेल में मैं जो आज इसको मतलब मैं ऐसी टैलेंटेड लेडी को जब मैं इतनी ओपनली आज गुफ्तगू कर रही हूँ तो I feel very proud कि उज़्मा इतनी टैलेंटेड है।
जी हाँ जी,
बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, रियली सच में कह रही हूँ।
बस वो जो आपने इंटरव्यू में कहा ना कि अपने आप को कहीं स्टक ना कर दें, सिचुएशन से निकले और कोई क्रिएटिव काम कर लें, बस अपने आप को फारिग मत करें।
हाँ पता क्या, अगर आप स्टक कर लेंगे ना, बिल्कुल वो पानी जो चलता रहता है, उस वो बहता हुआ पानी ना सबको अच्छा लगता है, उसमें आप कुछ भी कर सकते हैं, पी लेते हैं, नहा लेते हैं, लेकिन आप ठहरे हुए पानी में आप देखिएगा थोड़े दिनों बाद स्मेल आने लगती है।
बिल्कुल
तो जिंदगी हमारी बॉडी में भी देखिए, हर जगह एक एग्जाम्पल है, हमारी बॉडी में खून की रवानी है और जहाँ वो जमने लगता है हम बीमारियां क्रिएट होना, क्लॉटिंग शुरू हो जाती
बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए कहते हैं ना हरकत पे बरकत है।
हर <laughs> उसमें।
नहीं, इसकी हम बाकायदा साइकोलॉजिकल एक्सरसाइजेस करवाते हैं पेशेंट्स को।
बिल्कुल गुड।
हम कहते हैं जो उनके साथ अटेंडेंट है ना, तो उनको हम बुलाते हैं और कहते हैं कि ये पेशेंट है, ये ब्लागर है, और हम तो उसे कहते हैं ना वॉक करें, एक्सरसाइजेस करें।
हम्म
तो उस पर भी हम बात करेंगे डिटेल से कि एक्सरसाइज क्यों ज़रूरी होती है।
हम्म।
तो अगर आपके पास टाइम है तो मैं उस पर भी बात कर लूँ छोटा सा।
हाँ हाँ, करें करें, बात कीजिए।
एक्सरसाइज इसलिए ज़रूरी होती है कि हम जो एक्सरसाइज से हमें एक हार्मोन रिलीज़ होता है, उसको हम आसान अल्फाज में कहते हैं एक खुशी का हार्मोन है, वो हमारे अंदर खुशी लाता है। इसलिए सुबह ही सुबह लोग एक वॉक कर रहे होते हैं 4 किलोमीटर 5 किलोमीटर, और उसके बाद वो कितने फ्रेश होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, और कोई नहीं कहता मेरी बॉडी पेन है, मैं अपनी टांगों में इतना चला हूँ, टांगों में दर्द है, आपको कोई नहीं कहेगा, क्योंकि वो उसने अंदर एनर्जी लाया है, खुशी लाया है, और वो बड़े फ्रेश है, और जाकर वो अपने सारा दिन वो बड़े अच्छे से काम करता है।
वाह।
ये रोज़ का लोगों का मामूल होता है। तो इसी तरह हम लोग क्या करते हैं कि जो भी पेशेंट है, चाहे कोई भी साइकोलॉजिकल इशू से, हम उसे कहते हैं वॉक कर लीजिए। अब ज़रूरी नहीं 1 घंटे की वॉक करें, आप स्टार्ट तो करें ना, 10 मिनट तो निकले ना बाहर और एक वॉक करके आ जाएं। तो थोड़ा थोड़ा करके फिर बढ़ाते हैं। हम पेशेंट्स को कहते हैं कि अगर ये नहीं कर पा रहा तो आप करें, तो हम फिर उसको कहते हैं इसको यूं करो, उसका ये पेशेंट, ये अटेंडेंट का हाथ है, ये पेशेंट का है, तो वो यूं कर रहा है।
हाँ ठीक है,
अब हाथ साथ साथ पेशेंट अटेंडेंट का भी चल रहा है, तो उसकी एक्सरसाइज भी हो रही है।
ओके
तो फिर हम कहते हैं ये हरकत में बरकत है, यानी उसमें भी हरकत है, आप में भी हरकत हो रही है और दोनों की एक्सरसाइज हो रही है।
गुड।
तो ये एक चीज़ है कि आप जब तक मूव नहीं करेंगे, हमारी आजकल लाइफ ऐसी होगी, ठीक है टेक्नोलॉजी की वजह से बहुत हेल्प भी मिल रही है, लेकिन हमने स्टक कर लिया है।
लेकिन हमने आपको स्टक भी तो कर लिया है और फिर हमने डॉक्टरों को खुश करते जा रहे हैं। डॉक्टर तो कहते हैं अच्छे स्टक ही रहेंगे लोग।
बिल्कुल।
हैं?
हम जब पढ़ रहे थे Health के ऊपर, तो हम उसमें हमने पढ़ा कि आफ्टर 70 इयर्स और 80 इयर्स के बाद आदमी की लाइफ जो है ना वो होती है कि अब ये इस वक्त आ गया कि बीमारियां इसको घेरेंगी है, लेकिन वो वहाँ होता है और हम कहते थे यार इतनी एज में 80-90 में अब ये हो रहा है कि अब शायद आखिरी वक्तों में जा रहे हैं, शायद अब उस तरफ रवाना, उससे पहले का कोई नहीं आ रहा बाहर के जितने भी। लेकिन हमारे एशिया में और ख़ास तौर पर हमारा जो खित्ता पाकिस्तान में 60 एवरेज लाइफ है।
लेकिन एक बात भी आपने बहुत प्यारी बात कही है, और नाज़रीन आप यकीन करें चाइना में इतनी इतनी ओल्ड एज बूढ़ा बूढ़ी होते हैं और उसकी सिर्फ एक ही रीज़न होती है कि वो कभी भी ये नहीं सोचते बस अब मैं आराम कर लूँ।
हम्म
उनके बूढ़े से बूढ़ा बंदा भी काम कर रहा होता है जब तक अल्लाह पाक उसे बिल्कुल चरपाई पे ना लगा दे।
हम्म बिल्कुल।
मैं उसके ऊपर भी एज लिखी होती है 102, 110, 120, और वो उनके वालिद या वालदा अपनी उन वालदा वालदा को ख्याल कर रहे होते हैं अगर वो पानी नहीं पी सकते कुछ।
हम्म हम्म
लेकिन उससे पहले मैंने इतनी बूढ़ी बूढ़ी औरतें जिनकी बिल्कुल कमर झुकी हुई है लेकिन वो फिर भी खेतों में काम कर रही हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है।
यकीन करो उन्होंने अपने आप को बिल्कुल भी लागर नहीं महसूस किया। और हमारे यहाँ पर 40-50 हो जाए बस अब मुझसे कोई काम नहीं होता, मेरी हड्डियों में दर्द होता है, मेरा ये प्रॉब्लम, मेरी वो प्रॉब्लम। हमने अपने आप को खुद अपनी बॉडी को लागर कर देते हैं।
हाँ ऐसा ही है,
पता नहीं, मुझे नहीं मालूम क्या है। Let's see, मैं ये कहूँगी कि उज़्मा हम इसको हम कंटिन्यू करेंगे इंशाअल्लाह ताला इसी गुफ्तगू को, और अब इसमें से बहुत सारी ऐसी बातें निकलेंगी जहाँ हमारी अपनी पर्सनल मिस्टेक है और हम अपने आप को पॉइंटेड करना ही नहीं चाहते। लेकिन हम जनरली जब बात करेंगे तो शायद आप जो है आपको समझ में आ जाए कि आपकी गलतियाँ कोताहियाँ कहाँ पर हैं और कहाँ आप अपने आप को खुद हारा रहे हैं, चाहे वो आप Health के हिसाब से हो या आपकी स्ट्रगल हो और क्या आपकी जुस्तजू हो और कहाँ आपकी फैमिली हो। जब तक आप स्ट्रांग नहीं होंगे यहाँ से, ऐसा ही है ना, यहाँ से स्ट्रांग नहीं होंगे तो आप चाहे कुछ भी कर लें, आप किसी से फाइट नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और जिस दिन आप खुद से हार जाएंगे तो दुनिया तो बहुत आसानी से आपको हरा देगी। Let's see, उज़्मा जाते जाते अपने नाज़रीन को कोई मैसेज देना चाहेंगे? ये आपका कैमरा है।
बस यही कि आपकी जो भी सिचुएशन हो, एक तो प्रॉफिट की स्टोरी ज़रूर पढ़ें, शुरू से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर, और जो भी आपका मज़हब है। आज अगर आप जो हैं तो ज़ाहिर है आप हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तक पढ़ेंगे, क्रिश्चियन हैं तो हज़रत ईसा तक पढ़ेंगे, वो भी बहुत कुछ आपको बता देता है। तो आपको जब वो स्टोरीज़ पढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि जो अल्लाह ताला ने उनसे आजमाइशें ली हैं वो आपसे नहीं ले रहा है वो। तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, और अल्लाह का शुक्र अदा करने में अगर आप नाशुक्री करेंगे तो चीज़ें, मैं मुख्तसर बस ये कहूँगी, चीज़ें घट जाती हैं। नाशुक्री की ना तो अल्लाह कहेगा इतना कुछ दिया फिर भी नाशुक्री, तो जो कुछ है वो भी कम होगा। लेकिन शुक्र अदा करेंगे तो जो नहीं भी है वो भी आपको इंशाअल्लाह मिलेगा। तो कभी मायूस मत हो और अपने आप को, जैसे कि सैबी ने कहा कि अपने आप को किस फारिग मत करें, किसी अच्छे काम में डालें अपने आप को। मजलूम लोगों के, मैं मजलूम हूँ, मेरी सास मुझ पर जुल्म कर रही है, अल्लाह मैं यूँ, अपने आप को गिव अप करना वो मत करें। किसी ना किसी क्रिएटिविटी काम में कर लें। कुछ नहीं तो घर में कुछ सिलाई कर लीजिए, कुछ नहीं तो कुछ पेंटिंग, जैसे इन्होंने कहा ये बहुत अच्छी चीज़ है, पेंटिंग कर लीजिए, कुछ ना कुछ अपने आप को काम में लाइए।
Thank you उज़्मा, बहुत शुक्रिया। और इतने गौर से आपने मेरा इंट्रोडक्शन, <laughs> मेरा मैसेज सुना जो मैंने इंट्रो दिया, बड़े गौर से सुना, बहुत शुक्रिया, thank you.
बिल्कुल। <laughs>
मैं भी दिल से लोगों के लिए बात कहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि हमारे जितने भी लोग हैं Pakistan में, Pakistan के बाहर, तमाम लोग हेल्दी और सेहतमंद और आने वाले हमारी यूथ, Pakistan की जनरेशन स्ट्रांग हो मेंटली और physically. Thank you so much for coming being on show.
Thank you.
नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, यहाँ रहेंगे क्योंकि अभी देखेंगे आने वाली जनरेशन कितनी स्ट्रांग है और उनकी मेंटलिटी कितनी स्ट्रांग है और कहाँ तक उनकी अप्रोच है। तो मेरे साथ एक बहुत ही स्ट्रगलिंग, यस, और अचीवर लेडी मौजूद हैं, लेकिन यहाँ रहेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ।